नमस्कार, आप देख रहे हैं पंजाब केसरी टीवी। आज हम पहुंचे हैं डॉक्टर कपूर नरवाल, जो अपने आप में एक पहचान है और बड़ौदा हलके से दो बार चुनाव भी लड़ चुके हैं। अब विधानसभा के चुनाव 2024 के विधानसभा के चुनाव नज़दीक आ गए हैं, तो डॉक्टर साहब से बात करते हैं। डॉक्टर साहब
जी, आपके चैनल का बहुत बहुत बधाई और देखने वालों को मेरा नमस्कार।
सबसे पहले पंजाब 2024 विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है और आप भी यहाँ से दो बार चुनाव लड़ चुके हैं बड़ौदा हलके से, और पिछली बार भी टिकट मांग रहे थे कांग्रेस पार्टी से, किसी न किसी कारण रह गई थी, तो अब की बार क्या कहना है?
देखिए, चौधरी दीपेंद्र सिंह हुड्डा, चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के आशीर्वाद से अब की बार हम कांग्रेस के टिकट पे 2024 का बड़ौदा हल्का से चुनाव लड़ेंगे, क्योंकि चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा एक ऐसी बड़ी शख्सियत है पूरे देश और प्रदेश में। आज पूरे हरियाणा में चौधरी दीपेंद्र सिंह हुड्डा का, चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा का एक जलवा चला हुआ है, एक जुनून है लोगों में। और आने वाला 2024 का जो चुनाव होगा, सौ फीसदी दीपेंद्र सिंह हुड्डा की रहनुमाई में सरकार बनेगी।
आपको क्या लगता है, जब बीजेपी सरकार जब आई थी सत्ता में, तो उस टाइम बड़ौदा हलके के लिए क्या वादे किए थे, क्या पूरे हुए हैं?
देखिए, इन बातों में मैं पिछली बातों में नहीं जाना चाहता। सरकारें आती हैं जाती हैं, लेकिन जो वायदे यहाँ बड़ौदा हल्का में किए गए थे वो इलेक्शन के टाइम की बातें हैं। इलेक्शन के टाइम के वादे जुमले होते हैं।
अब भी तो इलेक्शन आ गया, तभी तो पूछ रहा हूँ ना, बड़ौदा हलके में चलो क्या विकास हुआ किसी भी सरकार में?
नहीं, विकास की बात मैं बता रहा आपको, जो उस टाइम इलेक्शन में जो वायदे किए थे वो जुमले थे, वो बीच में कार्य नहीं हुआ उनका, कोई भी, हाँ, कोई कार्य।
किसी कोई भी काम, क्या क्या यहाँ बड़ौदा हलके में काम होने चाहिए?
बड़ौदा हल्का में देखो, सबसे पहली बात तो ये है, हम तो 24 घंटे लोगों के बीच में रहते हैं। पानी की बड़ी दिक्कत है, पीने की भी और खेती के पानी की भी। और कहीं कहीं मैं तो चम्मन के चम्मन गांव में गली गली तक जानता हूँ, कहीं स्लम का एरिया है, कहीं फ्लड का एरिया है। मेरे को एक एक बात की प्रॉब्लम का पता है। सबसे पहले तो लोगों को, बच्चों को रोजगार नहीं है यहाँ, कोई बड़ी इंडस्ट्री नहीं, कोई बड़े वो प्लांट नहीं कोई। दूसरा, हॉस्पिटल बहुत बड़ा हॉस्पिटल नहीं है कोई। तीसरा, सबसे बड़ा स्कूलों में कोई ज़्यादा सुविधा नहीं है इतनी। तो आने वाला जो टाइम होगा कांग्रेस का, उसमें अगर चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने, चौधरी दीपेंद्र सिंह हुड्डा ने हमारे को आशीर्वाद दिया, मौका दिया, हम बड़ौदा हल्का को चमकाने का काम करेंगे और इनकी बड़ौदा हल्के की सारी जो प्रॉब्लम है उनको दूर करने का काम करेंगे।
तो जब 2020 में उपचुनाव हुआ तो तब मजबूत दावेदारी आपकी मानी जा रही थी और कहीं कहीं नाम जो है सबसे इस लिस्ट में आपका चल रहा था, और आपने यहाँ घर पे जो है पंचायत भी की, दीपेंद्र हुड्डा ही पहुंचे, भूपेंद्र हुड्डा ही पहुंचे थे, किसी कारणवश टिकट कट गई, क्या आश्वासन वहाँ जब दिया गया?
देखो, आश्वासन तो चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने, चौधरी दीपेंद्र सिंह हुड्डा जी ने एक ही बात कही थी, आपका नाम स्वर्ण अक्षरों में लिखा जाएगा, आने वाली सरकार के आप किंग मेकर होंगे और आगे आपका भविष्य उज्जवल है। मैंने अपने लिए नहीं, चौधरी भूपेंद्र सिंह, चौधरी दीपेंद्र सिंह हुड्डा के मान सम्मान के लिए अपने आप को इलेक्शन असेंबली से दूर किया था।
अभी भी आप पूरे हलके में जा रहे हो?
अब भी मेरा तो ट्वेंटी फोर बाई सेवन का प्रोग्राम है, चौबीस घंटे कोई भी मतलब मेरे हलके में सुख दुख होता है तो मैं चौबीस घंटे लोगों के बीच में रहता हूँ।
तो लेकिन अ, अभी हाल में जो है कांग्रेस का सिटिंग एमएलए है वहाँ हिंदू राज नरवाल, अगर उनकी टिकट नहीं कटती तो आपका क्या रह सकता है, इसको लेकर क्या कहें?
देखिए, ये तो टिकट कटना ना कटना तो हाईकमान की बात है, लेकिन उसका हमें इस बात से कोई वो नहीं कि भी टिकट कटे ना कटे, हम फिर भी अपने चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा की रहनुमाई में काम करेंगे।
साथ है, बिल्कुल साथ।
हाँ जी।
तो जिस तरह से अब एक घर पे सुनने में आया है कि एक मीटिंग भी बुलाई है हलके की, पूरे हलके की, अ, कब ये मीटिंग रहेगी और मीटिंग में किस लिए?
देखो, मैंने एक तारीख को दस बजे अपने घर पे मीटिंग बुलाई है। मीटिंग नहीं है ये, एक ये सामाजिक कार्यक्रम है। जो मेरे पूजनीय पिताजी थे उनका पूरे गोहाना सब डिवीजन में सर्कल रहा है और मेरा भी पूरे गोहाना सब डिवीजन में सर्कल रहा है। जो मेरे पिताजी के साथी थे और जो हमारे फैमिली रिलेशन हैं और जो पूरे हलके के मेरे दादा चाचा ताऊ हैं उनके और नौजवान साथियों के मैं एक गेट टुगेदर हो जाएगा। बहुत दिन हो गए थे, हमारे बच्चों की शादी भी पहले हो ली थी, कोई ऐसा प्रोग्राम नहीं किया था। पाँच सौ सात सौ आदमी का मैं प्रोग्राम करना चाहता हूँ।
कहीं ऐसा तो नहीं चुनावी बहाने, टिकट के बहाने शक्ति प्रदर्शन दिखाने की कोशिश?
नहीं नहीं नहीं, चुनावी माहौल तो है, लेकिन शक्ति प्रदर्शन के लिए मीटिंग बुला रहे हैं हम, तो गेट टुगेदर के लिए बुला रहे हैं। बैठ के अपने बुजुर्गों के साथ उनका आशीर्वाद लूंगा और भोजन का प्रोग्राम किया है, सबको भोजन खिलाऊंगा।
चुनावी ताल भी ठोक सकते हैं साथ साथ।
नहीं, चुनावी ताल का कोई नहीं अभी।
तो जिस तरह से अभी कहा,
चुनावी ताल तो जब ठोकूंगा जब हुड्डा साहब हमारे को आशीर्वाद देंगे।
तो अभी जिस तरह से बताया कि आपने भी मजबूत दावेदारी में नाम चल रहा है अभी भी, तो किसी से बात हुई, क्या क्या आश्वासन मिला है?
नहीं, आश्वासन तो चारों तरफ से, हुड्डा साहब से भी आश्वासन है, यहाँ जो टिकट देनी है चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा की रहनुमाई में देनी है और उन्हीं वो ही उनका आश्वासन हमारे लिए आशीर्वाद है उनका।
क्योंकि एक आपका लंबा जो है राजनीतिक सफर रहा है, 2009 में आपने चुनाव यहाँ से लड़ा बड़ौदा हल्के से, 2014 में चुनाव लड़ा, तो अब 2019 में भी टिकट मांगी गई थी आपकी तरफ से, 2020 में भी आप कहीं ना कहीं मजबूत दावेदारी थी।
देखो 2009 में लोगों ने बहुत आशीर्वाद दिया, 2014 में बहुत आशीर्वाद दिया, बीच में किन्हीं कारणों से इलेक्शन नहीं लड़ पाया, लेकिन अब की बार चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के आशीर्वाद से टिकट देंगे और लोगों का आशीर्वाद मेरे पूरे बड़ौदा हल्का का, मेरी माताओं का, बहनों का, मेरे चाचा ताऊओं का, सबका मेरे सिर पे हाथ है।
बिल्कुल डॉक्टर कपूर नरवाल जो है उनका कहना है अब की बार उनको आश्वासन मिला है कि बड़ौदा हल्के से कांग्रेस पार्टी की टिकट जो है उनको मिलेगी और कहीं ना कहीं अपनी दावेदारी भी पेश करते हुए नजर आ रहे हैं। तो अब देखना यह है कि जब टिकटों का बंटवारा होगा तो पार्टी जो है कितना जो है विश्वास डॉक्टर कपूर नरवाल पर जताती है, क्या उनका अब की बार फिर टिकट मिलती है या किसी कारणवश नहीं मिलती है, ये तो आने वाला समय बताएगा, लेकिन कहीं ना कहीं अपनी मजबूत दावेदारी जरूर पेश करते हुए नजर आ रहे हैं। पंजाब केसरी के लिए गोहाना से सुनील जिंदल।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।